Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। somwar ki ashtami आ गई है जो कि जीवन को बदलने के लिए है। रोग संकट पीड़ा जब बढ़ रहे हो ना, तो वैवाहिक अड़चन बहुत अधिक हो रही हो, तो somwar ki ashtami का आपको लाभ उठाना चाहिए। बड़े सरलतम तरीके से आप इन सरल से उपायों को कर लेते हैं ना, तो निश्चित ही भाग्य की रेखाएं उदित होंगी, कष्ट संकट पीड़ा का नाश होगा। कब कैसे करना है, किस स्वरूप में करना है, ध्यान से सुनिए। वीडियो में 4 सरलतम उपाय बताऊंगी जो कि आप बड़े आसानी से चलते फिरते उठते बैठते कर सकते हैं। देखिए, इन दिनों होता क्या, हम सभी पर गृहस्थ जन हैं, जीवन की बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, तो हम सभी से कठिन उपाय थोड़ा सा नहीं हो पाते हैं। ऐसी स्थिति में सरल से उपाय कर कर भी लाभ प्राप्त किया जा सकता है। तो सबसे पहला सबसे सरल उपाय जो कि आपके परिवार के कलह कलेश दूर करेगा, पति पत्नी के प्रेम को बढ़ाएगा, संतान सुख देगा और आपके जीवन में जो परेशानियां निरंतर घर कर रही हैं, जैसे विवाह की अड़चन, पुत्र नहीं है, रोग बढ़ रहे हैं, कष्ट संकट पीड़ा है, उनका निदान करने में सहायक होगा। तो आप सभी को करना है निर्मलेश्वर महादेव का नाम लेकर। जैसे निर्मलेश्वर महादेव होते हैं वह जीवन को निर्मल करते हैं और कष्ट का नाश कर देते हैं, तो आप सभी को उन्हीं का नाम लेना है। निर्मलेश्वर महादेव का नाम लीजिए और आप सभी को 5 किसी भी पेड़ की पत्ती, ठीक है, 5 किसी भी पेड़ की पत्ती आप ले लीजिए। ध्यान रहे तुलसी का पत्ता आपको नहीं तोड़ना है, अन्य किसी भी पेड़ की ले सकते हैं, चाहे तो तुलसी की ले सकते हैं, चाहे तो आप सभी जो है विशेष तौर पर तुलसी की नहीं लेनी, उसके लिए आप बेलपत्र ले सकते हैं, समी का पत्ता ले सकते हैं, कोई सी भी अन्य पेड़ जो है, केतकी का फूल भी महादेव को समर्पित नहीं किया जाता, उसकी पत्ती भी समर्पित नहीं की जाती। ऐसी स्थिति में आप कोई से भी अन्य पेड़ की ध्यान से करिएगा। देखिए, कोई भी उपाय हो वह आधा अधूरा ज्ञान के बिना जो है फलित नहीं होता है। फिर हम सोचते हैं कि हमारे कहाँ पर कमी रह रही है, खास तौर पर आज के जो नवविवाहित जन हैं और साथ ही जो नई कन्याएं हैं जो विवाह के लिए और अन्य कार्यों के लिए उपाय कर रही हैं, तो आप सभी ध्यान रखें, आपको किसी भी पेड़ की पत्ती तोड़ लेनी है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि जब अष्टमी तिथि हो ना तो बेलपत्र नहीं तोड़ी जाती। गुरुजी कहते हैं कभी भी बेलपत्र एकादशी हो, अष्टमी हो, साथ के साथ आप सभी जानते होंगे आप जो विशेष साँझ के समय हो, इन तिथियों में जो है किसी भी पेड़ की पत्ती ना टूटने पाए, इन नियमों का ध्यान रखकर ही उपाय करें। आपको किसी भी पेड़ की 5 पत्ती ले लेनी है और एक सफ़ेद फूल ले लेना है। सफ़ेद फूल भी परिपूर्ण होना चाहिए, खंडित ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। और साथ के साथ इस बात का भी ध्यान रखें कि वह केतकी का फूल सफ़ेद रंग का ना हो, ठीक है। अपने हाथ की हथेली में लीजिए, सुंदर भाव से निर्मलेश्वर महादेव का स्मरण कीजिए। अब इसे लेकर आप महादेव के मंदिर चले जाइए। महादेव के मंदिर नहीं जा सकते हैं तो महादेव माता पिता स्वरूप में हैं, कण कण में उनका वास है और वह जीवन को परिवर्तित करने के लिए हैं। आप उनसे कहेंगे कि हे महादेव, मेरे जीवन में परेशानियां चल रही हैं, मैं मंदिर जाने में असमर्थ हूँ, शारीरिक पीड़ा है या जो भी बात है, महादेव मानेंगे जी, जहाँ विश्वास है वहाँ मेरे महादेव है। घर पर भी कर सकते हैं, मंदिर जाते हैं तो सोने पर सुहागा है। तो आप सभी को जो अशोक सुंदरी माता का स्थान होता है ना, आपने देखा होगा इस दिन अशोक सुंदरी माता का ही बहुत अधिक महत्व कहा जा रहा है, गुरुजी द्वारा पूर्ण रूप से लिखित है। तो ऐसी स्थिति में आप सभी को निर्मलेश्वर महादेव का नाम लेकर अशोक सुंदरी माता के स्थान पर स्पर्श करा देना है। स्पर्श कराने के बाद आपको अपनी मन की कामना कहते हुए शिवलिंग पर पूर्ण रूप से समर्पित कर देना है। ठीक है, प्रथम उपाय हमने जान लिया। बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की। चने की दाल कैसे भूली जा सकती है? चने की दाल गुरुग्रह से संबंध रखती है, संतान सुख देती है, कष्ट संकट पीड़ा का नाश करती है और चने की दाल जो है स्वर्ण के समान भी प्रतीत होती है। जो व्यक्ति जो है परिवार की परेशानियों से जूझ रहा है, जो व्यक्ति कष्ट से जूझ रहा है, जो व्यक्ति जो है शारीरिक पीड़ा से जूझ रहा है, संतान की दिक्कत है, साथ ही विवाह की भी अड़चन आ रही है, तो आप सभी को चौदह चने की दाल लेनी है। ठीक है, स्वर्ण के समान चने की दाल जो है अपने आप में अद्भुत होती है। आप सभी को शारीरिक कोई पीड़ा है तो उसके लिए भी जरूर से कीजिएगा। चौदह दाने चने की दाल लेनी है। जो व्यक्ति परेशान है, बड़े बूढ़ों से लेकर छोटे बच्चों तक किसी पर भी कार्य किया जा सकता है। उस व्यक्ति के ऊपर से आपको उतार लेना है। एंटी क्लॉक जैसे हम सभी उतारा करते हैं ना, उस विधि से उतारा करें। सुबह से लेकर रात्रि तक, कभी भी देर रात्रि तक कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। निरंतर उपाय को करने के लिए Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करें। चमत्कारी दिन और रात्रि आपके भाग्य को प्रबल कर देगी, बस विश्वास रखें। चौदह दाने आपने ले लिए और चौदह बार ही आपको उतारा कर लेना है। कई बार प्रश्न आता है कि दीदी चौदह बार ही क्यों? चौदह की संख्या अपने आप में बहुत शुभ मानी जाती है। चौदह की आपको संख्या लेनी है। चौदह दाने दाहिने हाथ में आपको ध्यान रखना है, बाएं में नहीं रह लेना, दाहिने हाथ में लेना है और उल्टी दिशा में, जैसे एंटी क्लॉक हम सभी उतारा करते हैं, उस तरह से आपको उतारा कर लेना है। और इसे लेकर जो है शिवलिंग पर पूर्व या उत्तर दिशा की ओर बैठ जाएं, चाहे तो जल चढ़ा लें, चाहे तो इच्छा आपकी है दीपक लगाएं। ज़्यादा तो शुभ रहता है कि आप सभी जल चढ़ाएं, एक गोल बत्ती का घी का दीपक लगाएं। उसके बाद जो है चौदह दाने जो चौदह बार आपने उतारा कर रखा है व्यक्ति के ऊपर, अपने मन की कामना कहते हुए, सारी पीड़ा कष्ट कहते हुए शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए। ठीक है, यह हो गए दो जो है सुंदर उपाय। कोई भी प्रश्न हो जहाँ पर आप चूक रहे हैं तो पूछ लीजिएगा, तुरंत सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ठीक है जी, तो हमने बात कर ली दो सुंदर सरल उपाय की। बढ़ते हैं तीसरे विशेष उपाय की, जो कि अपने आप में विवाह की अड़चनों को दूर करने हैं। इन दिनों हो क्या गया है कि बहुत अधिक सारे जो शादी की दिक्कत है वह हो रही है, लड़का नहीं मिलता, लड़कियां नहीं मिल रही हैं और मनमुटाव होते हैं, कोई भी दिक्कत होती है, कहीं ना कहीं कुंडली में भी जो है मांगलिक दोष बने हुए हैं, जिस कारण से हर व्यक्ति की जो है जो शारीरिक जो विवाह के अड़चनों से जूझ रहा है उसकी उम्र निकली जा रही है।
तो ऐसी स्थिति में आपको लाल फूल ले लेना है और पीला चंदन लेना है, ठीक है। लाल फूल और पीला चंदन लेकर Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहकर महादेव के मंदिर में चले जाना है। लाल फूल वही बात हो गई, आप गुड़हल का ले सकते हैं, कोई सा भी ले सकते हैं, ठीक है। लाल फूल ले लीजिए और चंदन ले लीजिए, हल्दी का प्रयोग नहीं करना है, पीला चंदन आपको प्रयोग में लेना है, इस बात का ध्यान रखिए। और आप सभी को माता अशोक सुंदरी के स्थान पर जो विवाह की अड़चन है, शारीरिक कष्ट है, पीड़ा है, वह कहते हुए आपको शिवलिंग पर इसे समर्पित कर देना है। तो बात हो गई 3 सरल से उपाय की। बात कर लेते हैं चौथे उपाय की। सोमवार का दिन मेरे महादेव को समर्पित है। महादेव धन की कमी को दूर करते हैं, कष्ट संकट पीड़ा का भी नाश करने में सहायक है। तो आप सभी को इस दिन विशेष तौर पर आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं तो शिव मंदिर में तुमरुका जी का नाम लेकर, किसका नाम लेना है? तुमरुकेश्वर महादेव का। तुमरुका जी वही हैं जिन्होंने शिव महापुराण की कथा माँ पार्वती को सबसे पहले सुनाई थी। ऐसे में आप सभी को एक गोल बाती का घी का दीपक लेना है, उसमें डाल देने हैं काले तिल। काले तिल डालकर तुमरुका जी का नाम लेकर आप सभी को शिव मंदिर में इसे प्रज्वलित कर देना है। तुमरुका जी ऐसे हैं जो कि कष्ट मिटाते हैं और भक्त की सुनते हैं, उन्हें ऐसा वरदान प्राप्त है। जब जीवन में गुरुजी कहते हैं सब तरफ से आप हार गए हैं, कहीं से भी कोई भी जो है आशा की किरण आपको प्रतीत नहीं हो रही है, तो आप सभी को तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से सोमवार के दिन शिव मंदिर में कहीं नहीं जाना, कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आपको एक दीपक लगा देना है, ठीक है। इस बात का आप सभी ध्यान रखें कि दीपक आपको लगाना है तुमरुका जी के नाम का। हालांकि इससे पहले चैनल पर पंच दीपक का उपाय बताया गया है जो कि अपने आप में अद्भुत है और घर पर भी किया जा सकता है वह उपाय। तो आप सभी उस वीडियो को देखकर कम्युनिटी में उसका लिंक मैंने पिन कर दिया है, कमेंट्स में भी उसे पिन कर दिया है, तो ज़रूर से देखिएगा। आज के लिए इतना ही। आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार 108 चावल के दाने, 108 सफ़ेद फूल से सुंदर महादेव का श्रृंगार करें। जीवन में भाग्य।